हलो एवरिवान वेलकम बैक तो मैं चैनल लॉर्ण विद रुची आज हम लोग डेसिमल नंबर्स इस इस टॉपिक ऑफ लाइट यह करेंगे बाट इसके अंदर आज मैंने दो टॉपिक्स लिए हैं एक तो वाटर लाइक अनलाइक डेसिमल आंड कंवर्जिन ओफ अनलाइक ड लाइक डेसिमल ठीके तो पहले हम लोग फर्स कर लेते हैं लाइक अनलाइक डेसिमल आच अगसúa और heat जैक ऍथाट यह ₹ 29.25, 27.36, 132.51, तो यह सारे like decimals है, कैसे हमें decimal places देखनी है, इन decimal numbers में, देखिए, point के बाद हमें देखना है कि कितने places है, मतलब कितनी visits है, यहां पर कितनी visits है, one two, point के बाद one two, point के बाद one two, तो इसलिए यह सारे like decimals हो गए, क्योंकि हर किसी decimal number में two decimal places है, ठीकिए, decimal के बाद two places आ रही है, इसलिए सारे like decimals हो गए, एक example हम और ले लेते हैं, माले लेजे, 11.391, 136.111, और ले लेते हैं, 9.275, यह सारे भी like decimals है, कैसे क्योंकि point के बाद three places, one two three, point के बाद three places, point के बाद three places, तो हमें like decimals चेक करने के लिए, point के बाद चेक करना है, कि कितनी places हैं, अगर सभी numbers में same number of places हैं, तो वो like decimals हैं, तो इसके अंदर यह कितनी places हैं, उपर वाले example में, each having two decimal places, और नीचे वाले में three decimal places, यहां पर point से पहले क्या number है, और point के बाद क्या digits हैं, यह देखना नहीं हैं, सिरफ point के बाद कितनी places हैं, यह चेक करना है, right, now what are unlike decimals, decimal numbers with different number of decimal places are called unlike decimal numbers, यहां पर अब देखें, example, 8.2, 19.62, 27.351, देखें, point के बाद एक place, point के बाद दो places, point के बाद three places, तो यह सारे क्या होगे, अनलाइक, मतलब कोई किसी से मैच नहीं होगे, किसी के इक प्लेस, तो यह सारे अनलाइक होगे, मालनी जब एक example में ले ले तो यहां पर 9.5, अब देखें, यह सारे अनलाइक नहीं होगे, यह 8.2 and 9.5 यह दोनों like है, क्योंकि यहां पर 8.2 में भी point के बाद एक place है, और 9. 9.5 में point के बाद एक place है, इसलिए यह दोनों तो like होगे, लेकिन अब हम इसको सबको categorize नहीं कर सकते, unlike में, तो इसलिए आप यह देखें, यह तीनों unlike होगे, ठीक है, तो hope यह आपको समझ में आगया होगा, अब हम देखते हैं, कि अगर आपको unlike decimals दे रखे होंगे, तो आप उसको like decimals में कैसे change करोगे, now we will do conversion of unlike to like decimals, question will come, convert the following into like decimals, आपको कुछ numbers दे रखे होंगे, unlike decimals के, and आपको उसको change करना होगा like decimals में, ठीक है, यहाँ पर प्लीज में एक बात बोलना चाहूंगे, कि decimal numbers के जितने भी topic हैं, उसलिए आप मेरे चैनल पर मिल या फिर मेरे चैनल पर जाके 5th class की playlist भी चेक कर सकते हैं, now देखिए, यह सारे unlike हैं, अभी हमने देखा कि like decimals होते हैं, जिनमें same number of decimal places होते हैं, decimal numbers के बाद मतलब same places होनी चाहिए, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है point के बाद 1 place, point के बाद 3 places, point के बाद 2 places, point के बाद 1 places, अब हमें क्या करना है, इन सबको same places में, decimal places में change करना है, तो जब भी हमें change करना होगा, तो हमें देखिना है maximum number of decimal places कहां पर है, अब देखिए maximum number of decimal places कहां है, in this number, point के बाद 3 places हैं, यहाँ पर 1, 2 and 1, तो अब हमें इसको, इसको, इसको भी, 3 decimal places में change करना है तो अब हम change करेंगे 9.2 लिख लीजिए पहले 8.623 5.09 and 10.8 simple है it's very simple आप देखे 9.2 अभी एक place है हमें कितनी places में change करना है 3 में क्योंकि maximum इन numbers में 3 decimal places है तो आप 2 0 लगा दीजिए टोटल कितनी places हो गई पॉइंट के बाद 3 अब यह तो automatically 3 है तो इसको हम ऐसे लिख देंगे ठीक है यहाँ पर कितनी है 2 places 5.09 तो आप 1 0 लगा दीजिए यहाँ पर ठीक है अब यह वाला देखे 10.8 यहाँ पर हम 2 0 लगा देंगे सब change हो गए अब यह चारो decimal numbers like decimal numbers हो गए देखे point के बाद 3 places point के बाद 3 places point के बाद 3 point के बाद 3 तो जब हम यह चेंज करना है unlike to like आप extreme right side में zeros put कर दीजिए जितने भी आपको चाहिए उससे क्या होता है कि वो like में change हो जाते हैं लेकिन यहां पे मैं आपको बात बोलना चाहूंगी आप चाहिए extreme right में कितने भी zeros लगा दीजिए ठीक है मैं चाहिए इस number में कितने भी zeros लगा दू value कभी change नहीं होगी इसका मतलब और इसका मतलब दोनों का same है यह भी 9.2 ही है यह भी 9.2 ही है extreme right में zero put करने से value change नहीं होगी ठीक है तो यहां अभी तो हमें सिर्फ सिर्फ इतने ही चाहिए थे three places तर तो one thing is like this की value कभी change नहीं होगी and unlike को like में change करने के लिए हम extreme right में zeros put कर देते हैं this is the tip ठीक है for decimal numbers unlike to like में कि हम उतने zeros put कर देते हैं हमें required होते हैं right तो hope यह आपको समझ में आ गया होगा यह बहुत easy है right अब एक question आपको इससे related all करा देते हूं अब आपको एक question इस तरीके से भी आ सकता है कि आपको कुछ decimal numbers दे रखेंगे and उसमें से आपको बोला होगा find out the like decimals in the following मतलब decimal places same होनी चाहिए मतलब point के बाद same decimal places होंगी जिन भी decimal numbers की वो like decimals कहलाएंगे अब देखें यह कुछ decimal numbers हैं अब हम इसमें से like decimals find out करेंगे राइट देखें पॉइंट के बाद 2 डिजिट यहां point के बाद 1 अब हमें पहले point के बाद 2 डिजिट वाले ढूनने है point के बाद इसमें है point 282 तो अब यह वाला लिख लेते हैं एटीन पॉइंट सेवन फॉइंट फॉइफ उसके बाद है टू पॉइंट टू आंड उसके बाद है टू डेसिमल प्लेसे में यह वाला 117.23 यह सारे हो गए लाइक और और कौन से है ठीक है यह मतलब एक साथ रखे जाएंगे लाइक में और 7.6 कॉमा 15.1 ठीक है इनमें पॉइंट के बाद एक डेसिमल प्लेसे हैं और 19.7 ठीक है तो यह भी लाइक हो गए तो यह लाइक और यह लाइक तो इस टाइप से भी आपको कोशन आ जाएंगे है बस आपको लाइक और अलाइक डेसिमल्स का कंसेप्ट ख्लियर होना चाहिए तो फोप यह वीडियो आपके लिए टेक केर बाई थाइ